Hello students, this is lecture 12 of organic chemistry. तो लास्ट लेक्चर में हमने टॉपिक कवर किया था एरीन्स एंड एरोमेटिसिटी, ठीक है। तो आज हमारा सेक्शन ए जो है वो कंप्लीट हो गया है। आज जो हमने स्टार्ट करना है सेक्शन बी स्टार्ट करना है। तो सेक्शन बी में आपने टू चैप्टर स्टडी करने हैं। First is dienes and alkynes and second is aryl halides and alkyl halide, ठीक है। तो हम स्टार्ट करेंगे Dienes एंड alkynes से। तो आपको समझ आ रहा होगा नाम से ही, Dienes एंड alkynes. Dienes क्या होता है, Dienes पढ़ेंगे पहले हम। Dienes are unsaturated hydrocarbons. अब आपने एल्कीन पढ़ा है तो डाइन भी आपको पता है वैसे, बट डाइन में होता क्या एक्चुअल में दो डबल बॉन्ड्स होते हैं, ठीक है। ईन में क्या होता है, एक डबल बॉन्ड। डाइन में क्या होंगे आपके पास, दो डबल बॉन्ड, ठीक है। अब वो डिपेंड करता है कि डबल बॉन्ड एक साथ है या एक सिंगल बॉन्ड के गैप में है या फिर एक से ज़्यादा सिंगल बॉन्ड के गैप में है, ठीक है। तो जनरली हम Dienes उनको बोलते हैं जहाँ पर हमारे पास टू डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, ठीक है। तो dienes are unsaturated hydrocarbons containing two carbon carbon double bonds per molecule. एक मॉलिक्यूल में दो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड्स होते हैं तो हम उन्हें क्या बोलते हैं, Dienes, ठीक है। तो जनरल फॉर्मूला जो Dienes का है वो है C N H two N minus two, और यही फॉर्मूला किसका होता है, alkynes का होता है। So it is isomeric with alkynes, ठीक है। तो dienes are isomeric with alkynes, ठीक है। आइसोमेरिक मतलब same molecular formula but different structures, ठीक है, that is isomers, ठीक है। Now classification of dienes, classification क्या होगी Dienes की? तो Dienes में आपके पास थ्री टाइप्स ऑफ डाइन है। First is isolated diene, second is cumulated diene and third one is the conjugated diene, ठीक है। तो अब आइसोलेटेड का मतलब क्या है? आपको आइसोलेटेड का मतलब तो पता ही है कि आइसोलेटेड मतलब आइसोलेशन, मतलब दूर दूर, अकेले अकेले, ठीक है। तो isolated dienes means double bonds are separated by more than one single bond. एक सिंगल बॉन्ड से ज़्यादा गैप है उसमें अगर सेपरेटेड हैं दो डबल बॉन्ड्स तो उसे क्या बोलते हैं, आइसोलेटेड डाइन। तो ये है आपके पास जैसे, ठीक है। तो यहाँ पर एक डबल बॉन्ड यहाँ, एक यहाँ, बट उनके बीच में कितने सिंगल बॉन्ड्स हैं, दो, ठीक है। जनरली कितने भी सिंगल बॉन्ड्स प्रेजेंट हो सकते हैं, ठीक है। Cumulated diene means two double bonds are present between two successive carbon. Successive carbon मतलब जो साथ में कार्बन्स हैं उन्हीं के साथ डबल बॉन्ड प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर देखो इन तीनों कार्बन के साथ ही डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड है, ठीक है। तो इसे हम बोला, हमने बोला इसे वन टू प्रोपेडाइन, ठीक है। ये क्या हो गया, वन टू प्रोपेडाइन। नेमिंग कैसे करोगे आप?
वन और टू दोनों कार्बन के साथ डबल बॉन्ड है, जब दो के साथ ही काउंट करते हैं तो वन टू प्रोपेडाइन और इस जब थ्री कार्बन्स हो आपके साथ और एक साथ डबल बॉन्ड हो तो हम उसे बोलते हैं एलीन, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी दोनों मतलब बिल्कुल साथ साथ कार्बन्स के क्या है, डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, ठीक है। तो हम इसे क्या बोलेंगे, अब यहाँ पर नेमिंग कैसे करोगे, वन टू थ्री फोर। अगर यहाँ से करते तो टू और थ्री पे डबल बॉन्ड आता, इसलिए हमने कहाँ से की है, यहाँ से। तो वन टू ब्यूटाडाइन, और अब देखो मैंने बोला कि तीन वाले को एलीन बोलना है, तो ये और एक साथ डबल बॉन्ड होने चाहिए, तो तीन कार्बन एक साथ डबल बॉन्ड, तो ये क्या हो गया एलीन, और एक क्या एक्स्ट्रा है सब्स्टिट्यूएंट की फॉर्म में, मिथाइल, तो ये हो गया मिथाइल एलीन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास कॉन्जुगेटेड Dienes. अभी हम आईयूपीएसी नेमिंग अच्छे से स्टडी करेंगे। कॉन्जुगेटेड Dienes मतलब two double bonds are separated by one single bond. तो दो डबल बॉन्ड किससे सेपरेट होंगे, एक सिंगल बॉन्ड से, तो हम उन्हें क्या बोलते हैं, कॉन्जुगेटेड डाइन। फॉर एग्जाम्पल आपके पास ये C double bond C H, फिर सिंगल बॉन्ड आ गया, फिर डबल बॉन्ड आ गया, तो ऐसी डाइन को क्या बोलते हैं, कॉन्जुगेटेड डाइन, ठीक है। Now one three butadiene, तो ये भी क्या है, एक कॉन्जुगेटेड डाइन है, ठीक है। तो ऐसी जहाँ पर डबल बॉन्ड एक सिंगल बॉन्ड से सेपरेट हो उसको हम क्या बोलते हैं, कॉन्जुगेटेड डाइन, ठीक है। नेक्स्ट हमने जो स्टडी करना है वो करना है Nomenclature, ठीक है। Nomenclature means IUPAC naming and common naming, ठीक है। तो कॉमन नेमिंग जो पढ़नी है वो हमने सिर्फ क्यूमुलेटेड डाइन की पढ़नी है और किसी डाइन की नहीं पढ़नी है। तो आपके पास मान लो C triple double bond C double bond C, तो मैंने बोला जब तीन कार्बन हो और क्यूमुलेटेड डाइन हो तो हम उसे क्या बोलते हैं, एलीन। अब एक एक्स्ट्रा सब्स्टिट्यूएंट है, इसको क्या बोल दोगे, मिथाइल एलीन, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर, अब यहाँ पर कितने कार्बन, वन टू थ्री, और सक्सेसिव कार्बन्स पर क्या है, डबल बॉन्ड है, ठीक है। तो ये तो एलीन हो गया। अब सब्स्टिट्यूएंट यहाँ भी है और सब्स्टिट्यूएंट यहाँ भी है, तो अब आप वन नंबर किसे दोगे और थ्री नंबर किसे दोगे, तो जो अल्फ़ाबेटिकली पहले आएगा उसको वन नंबर, जो बाद में आएगा उसको फिर उसके अकॉर्डिंग तो चलना ही है, जिसको वन दिया उससे नेक्स्ट टू, उससे नेक्स्ट थ्री, तो one ethyl three methyl allene, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, ये वाला हमारा क्या हो गया, एलीन, सब्स्टिट्यूएंट इस पर लगे हैं तो यहाँ से वन दे दें, क्योंकि डबल बॉन्ड पे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, चाहे आप यहाँ से वन दो चाहे यहाँ से, बट सब्स्टिट्यूएंट पे कम पोजीशन आएगी अगर यहाँ से देंगे तो। वन वन दो हैं और दोनों सेम है, तो वन वन डाई मिथाइल एलीन, ठीक है। Now IUPAC naming. IUPAC naming जैसे इन जनरल हम आईयूपीएसी नेमिंग करते हैं कि हमने लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करनी है। उसके बाद डबली बॉन्डेड कार्बन्स उन दोनों सॉरी दोनों डबल बॉन्ड्स किसमें होने चाहिए? लॉन्गेस्ट चेन में आने चाहिए, ठीक है? और कम नंबर डबल बॉन्ड्स पर आना चाहिए। पहले तो ऐसे प्रेफरेंस देनी है, ठीक है? तो यहाँ पर देखो, चार कार्बन है, लीनियर है तो कहीं से भी वन टू नंबरिंग दे दो, चाहे यहाँ से दे लो, चाहे यहाँ से दे दो, सेम ही आएगा, ठीक है? तो वन टू थ्री फोर। अब कौन कौन सी पोजीशंस पर आपके पास डबल बॉन्ड है? वन एंड थ्री। जब आपके पास ऐसे होता है, हम फ़र्स्ट वाले को ही कंसीडर करते हैं, ठीक है? आपने ऐसा नहीं कि वन टू पे भी कर दिया, थ्री फोर पे भी नहीं, वन एंड उससे उससे नेक्स्ट कौन सा है? थ्री। तो वन थ्री ब्यूटाडाइन, तो ये हमारे पास नेमिंग है, ठीक है? अब जैसे आपके पास ये एग्जाम्पल है, यहाँ पर क्या होगा आपके पास फोर कार्बन्स है, लीनियर चेन तो फोर कार्बन्स की लॉन्गेस्ट है, यही है, दोनों कार्बन्स आपने इंक्लूड करने हैं लॉन्गेस्ट चेन में। उसके बाद अगर अब आप यहाँ से नंबरिंग करते हो one two three four, double bond पे तो वन और थ्री आएगा, बट सब्स्टिट्यूएंट पे कैसा आया? थ्री। अगर यहाँ से करेंगे वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पर डबल बॉन्ड पे तो वन और थ्री आया, बट सब्स्टिट्यूएंट पे कौन सा नंबर आया? टू, इसलिए हम इसे प्रेफरेंस देंगे। तो नेमिंग क्या होगी? Two methyl one three butadiene, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया आईयूपीएसी नेमिंग। अब नेक्स्ट हमारे पास ये कार्बन, ये डबल बॉन्ड है, ठीक है, सॉरी ये डाइन है हमारे पास, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करोगे आप, इसमें लॉन्गेस्ट चेन आपको दिख रही है, ये वाली क्या है हमारी लॉन्गेस्ट चेन है, ठीक है। अब लॉन्गेस्ट चेन तो ये है, डबली बॉन्डेड कार्बन्स पर कम नंबर आना चाहिए, सबसे पहले प्रेफरेंस डबल बॉन्ड कार्बन को देनी है, उसके बाद सब्स्टिट्यूएंट पे जाना है, ठीक है। तो कम नंबर यहीं से आएगा, three four five six seven, ठीक है। अब सब्स्टिट्यूएंट कहाँ कहाँ है, फाइव पर और टू पर। अल्फ़ाबेटिकली कौन पहले आ रहा है, इथाइल देन मिथाइल। तो नेमिंग क्या होगी, five ethyl two methyl, M छोटा रखेंगे, टू मिथाइल, कितने कार्बन है टोटल, सेवन, हेप्ट, किस किस पर डाइन है, one and three, hept one three diene. ऐसे भी आप नेमिंग लिख सकते हो या फिर वन थ्री हेप्टाडाइन भी लिख सकते हो, ठीक है। तो वो आपकी इच्छा है, चाहे हेप्ट वन थ्री डाइन लिख दो या फिर वन थ्री हेप्टाडाइन लिख दो, ठीक है। तो अब नेक्स्ट देखो, डबल बॉन्डेड जो कार्बन है जितने भी लॉन्गेस्ट चेन में आने चाहिए, तो यही लॉन्गेस्ट होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्या करेंगे, नंबरिंग कार्बन पर, डबली बॉन्डेड कार्बन पर कम आनी चाहिए। तो देखो यहाँ से करोगे तो वन टू थ्री, एक पे तो थ्री आ रहा है, फोर फाइव सिक्स, एक पे सिक्स आ रहा है। अगर यहाँ से करोगे तो वन टू, एक पे टू आ रहा है, थ्री फोर फाइव, एक पे फाइव आ रहा है। तो कहाँ से प्रेफर करोगे, जहाँ से डबल बॉन्ड पर कम नंबर आ रहा है। तो one two three four five six seven eight ठीक है? अब दोनों सब्सटीट्यूएंट सेम है। सेम है तो एक साथ लिखेंगे। कौन कौन सी पोजीशन पर है? टू एंड सेवन पर। तो कैसे लिखोगे? टू सेवन कौन कौन से सब्सटीट्यूएंट है? टू सेवन डाई मिथाइल ठीक है? डाई मिथाइल कौन कौन सी पोजीशन पर डबल बॉन्ड है हमारे पास? One and sorry two and five तो टू फाइव ऑक्टाडाइन ठीक है तो ये हमारे पास क्या होगी? आईयूपीएसी नेमिंग होगी। तो आपने डाइंस की आईयूपीएसी नेमिंग इस तरह से करनी है, ठीक है? तो नेक्स्ट जो अब हमने पढ़ना है, वो हमने पढ़ना है structure of one three butadiene तो वन थ्री ब्यूटाडाइन पहले तो ब्यूटाडाइन तो पहले तो हम ब्यूटेन बना लेते हैं मतलब फोर कार्बन्स होंगे ब्यूट मतलब। ठीक है कौन कौन सी पोजीशन पर डबल बॉन्ड है? ये देखो वन पर डबल बॉन्ड है वन टू एंड थ्री पर डबल बॉन्ड है, ये हो गया, ठीक है। बाकी सब सिंगल बॉन्ड है। तो यहाँ पर ऐसे, यहाँ हाइड्रोजन और यहाँ हाइड्रोजन तो ये हमारे पास क्या हो गया वन थ्री ब्यूटाडाइन का स्ट्रक्चर ठीक है। अब आपने जो इस चैप्टर में पढ़ना है वो कॉन्जुगेटेड Dienes के साथ ही पढ़ना है, जो भी पढ़ना है कॉन्जुगेटेड Dienes के लिए ही पढ़ना है आपने, ठीक है। तो वन थ्री ब्यूटाडाइन भी कॉन्जुगेटेड ही है, क्योंकि सिर्फ़ एक ही सिंगल बॉन्ड से दोनों डबल बॉन्ड सेपरेटेड है, ठीक है। Now conjugated dienes are more stable than non conjugated dienes अब कॉन्जुगेटेड डाइन जो है वो ज़्यादा स्टेबल है देन नॉन कॉन्जुगेटेड ऐसा क्यों होता है, ठीक है। इन जनरल भी कॉन्जुगेटेड Dienes ज़्यादा स्टेबल होती हैं। अब आपके पास दो तरह से स्ट्रक्चर ड्रॉ होता है वन थ्री ब्यूटाडाइन का। एक तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होता है, एक ऑर्बिटल स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। रेजोनेंस स्ट्रक्चर में क्या होता है आपके पास, ये आपने डबल बॉन्ड्स बनाए, वन थ्री ब्यूटाडाइन का स्ट्रक्चर बनाया। अब हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इस डबल बॉन्ड को इधर शिफ्ट कर सकते हैं और ये डबल बॉन्ड अपना बॉन्ड इधर शिफ्ट कर सकता है। रेजोनेंस के थ्रू ऐसा हो सकता है, क्योंकि ये डबल बॉन्ड क्या करेगा, यहाँ बॉन्ड शिफ्ट करेगा तो ये डबल बॉन्ड अपना बॉन्ड इधर शिफ्ट करेगा। तो इस कार्बन पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा क्योंकि इस बॉन्ड ने अपना इलेक्ट्रॉन, अपना बॉन्ड शिफ्ट कर दिया in the form of electron. और इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा क्योंकि इसने अपना बॉन्ड शिफ्ट कर दिया है इस कार्बन को, ठीक है। तो यहाँ पर कैसा चार्ज नेगेटिव, यहाँ पर कैसा चार्ज पॉजिटिव। तो ये हमारे पास रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। अब out of these two resonating structure, अब तीसरी पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट हो और इस पे कैसा चार्ज आए नेगेटिव। तो ये भी पॉसिबिलिटी है हमारे पास कि इस पे नेगेटिव आ गया और उस पे पॉजिटिव आ गया, क्योंकि ऑल the carbon, क्योंकि first and fourth carbon is same, ठीक है। तो यहाँ पर कैसा चार्ज आ गया नेगेटिव, यहाँ पर कैसा चार्ज आ गया पॉजिटिव, ठीक है। अब क्या करेंगे यहाँ पर, इन तीनों में से सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा कार्बन है, ठीक है।
सॉरी, आपने चेक करना है इन तीनों में से कौन सा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज़्यादा स्टेबल है, ठीक है। तो वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो कि चार्ज सेपरेशन इन्वॉल्व नहीं करते वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं। तो यहाँ पर आपके पास फर्स्ट वाला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, फर्स्ट वाला स्ट्रक्चर जो है वो क्या है, ज़्यादा स्टेबल है because it does not involve separation of charges, ठीक है। अब आपके पास रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर तो बन गए। अब रेजोनेंस की वजह से जो सी वन सी टू में डबल बॉन्ड है, सी थ्री सी फोर में डबल बॉन्ड है, वो प्योरली डबल बॉन्ड नहीं होता क्योंकि उसके रेजोनेंस स्ट्रक्चर एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो bond between C one C two and C three C four is quite close to double bond and bond between C two and C three is not purely single bond, it is close to single bond, closer to single bond, ठीक है। तो ये तो था हमारे पास रेजोनेंस स्ट्रक्चर, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास ऑर्बिटल स्ट्रक्चर। ऑर्बिटल स्ट्रक्चर में आपके पास क्या होता है कि ऑर्बिटल, आपको पता है कि 1,3-Butadiene में 4 कार्बन्स हैं and all the 4 carbons are S P two hybridised, ठीक है। S P two hybridise carbon में से आपको पता है कि सिग्मा बॉन्ड्स बनते हैं जो वो एस पी टू हाइब्रिडाइज से बन रहे हैं इस इधर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एक कार्बन देखो आप, इस कार्बन के दो हाइड्रोजन के साथ, फर्स्ट कार्बन देखो दो हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड है और एक नेक्स्ट कार्बन के साथ सिग्मा बॉन्ड है, तो ये तीन सिग्मा बॉन्ड है। ये कौन बना रहा है, S P two hybridised orbital. और एक जो पाई बॉन्ड बन रहा है वो कौन बना रहा है, अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल। ये आपने ध्यान रखना है। तो all the four carbon and hydrogens lie in the same plane, तो ये चारों कार्बन एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड हैं, तो ये सेम प्लेन में लाई करेंगे और हाइड्रोजन्स भी सेम प्लेन में लाई करेंगे क्योंकि एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन से ये बन रहा है। तो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन कैसा होता है, ट्राइगोनल प्लेनर, ठीक है। बट ये जो पाई बॉन्ड बन रहा है ये कैसे बन रहा है, अब ये पाई बॉन्ड जो बन रहा है ये पी ऑर्बिटल से बन रहा है, अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल से। तो हर कार्बन के पास एक एक पी ऑर्बिटल है, ठीक है। तो सी वन जो है वो सी टू के साथ साइड वे ओवरलैपिंग करेगा, सी थ्री सी फोर के साथ साइड वे ओवरलैपिंग करेगा। और जब हमारे पास चारों कार्बन एक प्लेन में है तो ये पाई और जो ये पाई ऑर्बिटल्स है ये परपेंडिकुलर टू the plane है, ठीक है, चारों पाई ऑर्बिटल्स, तो पी ऑर्बिटल्स, ठीक है, चारों पी ऑर्बिटल्स क्या है, परपेंडिकुलर टू प्लेन है। तो ये कार्बन जब प्लेन में है और ये पी ऑर्बिटल जो है उन कार्बन्स के हैं जो कार्बन्स प्लेन में है, तो ये पी ऑर्बिटल आपस में भी क्या करेंगे, इंटरैक्शन शो करेंगे C, C two and C three जो पी ऑर्बिटल्स हैं, ठीक है, C two and C three के कार्बन के जो पी ऑर्बिटल्स हैं। और ऐसा हो क्यों रहा है, क्योंकि ये चारों कार्बन्स क्या हैं, प्लेन में है, तभी ये इंटरैक्शन पॉसिबल है, ठीक है। तो सी वन सी टू में तो है ही overlapping, C three C four में भी है, तो ये यहाँ पर इंटरैक्शन शो कर रहे हैं C two and C three में। तो चारों पी ऑर्बिटल्स आपस में इंटरैक्शन शो कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हो गया है, डीलोकलाइजेशन हो गया एक तरह से। क्या हो गया है, डीलोकलाइजेशन। तो ये पाई ऑर्बिटल्स जो हैं, मतलब पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड कैसा है, डीलोकलाइज्ड है, क्योंकि चारों कार्बन्स पर क्या हो रही है, इंटरैक्शन हो रही है, ठीक है। तो अब इसकी वजह से pi electron cloud above the plane भी शो होगा हमें और pi electron cloud below the plane भी शो होगा, ठीक है। तो ये तो आप बोल रहे हो पी ऑर्बिटल्स हैं, अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल्स। फिर इनके बाद आता है आपके पास एक डीलोकलाइज्ड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ठीक है। क्या आता है, डीलोकलाइज्ड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अब आप डीलोकलाइज्ड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल किसे बोलते हो? A molecular orbital which is spread over the nuclei of more than two atoms, ठीक है। Means molecular orbital which is spread over the nuclei of more than two atom is known as delocalised molecular orbital. For example, इन चारों पी ऑर्बिटल्स की इंटरैक्शन की वजह से एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगी, ठीक है। और वो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो है इन चारों की वजह से बन रही है, तो इन चारों न्यूक्लियाई के न्यूक्लियाई में क्या होगी, इंटरैक्शन होगी, ठीक है। इन चारों में क्या होगी, इंटरैक्शन। तो उससे जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आ रही है उसको हम क्या बोल रहे हैं, डीलोकलाइज्ड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, क्योंकि वो आ किससे रही है, डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन की वजह से, ठीक है। अब आपके पास आता है कि and electron present in it are termed as delocalised electron, और उनमें जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो ग्रेटर स्टेबिलिटी ब्यूटाडाइन की हुई क्यों, ड्यू टू डीलोकलाइजेशन, ठीक है। Thus, greater stability of 1,3-butadiene is due to the presence of delocalized electron. Delocalized electron की वजह से as each pair of delocalized electron is attracted by four nuclei. तो हर एक पेयर डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन का फोर न्यूक्लियाई से क्या है, अट्रैक्टेड है। तो यहाँ पर इंटरैक्शन क्या है, ज़्यादा है, इसलिए 1,3-ब्यूटाडाइन या फिर कोई भी कॉन्जुगेटेड डाइन क्या होगी, ज़्यादा स्टेबल होगी, ठीक है, एज कंपेयर टू आइसोलेटेड और क्यूमुलेटेड, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास केमिकल रिएक्शंस ऑफ Dienes. तो केमिकल रिएक्शंस ऑफ Dienes में हमने टू टाइप्स ऑफ रिएक्शन पढ़नी है। First is one two and one four addition reaction, ठीक है। जो ये one two one four addition reaction आपने पढ़नी है, ये हमने फर्दर टू टाइप से पढ़नी है, एक इलेक्ट्रोफिलिक और एक फ्री रेडिकल, ठीक है, दो तरीके से पढ़नी है। नेक्स्ट है हमारे पास Diels Alder reaction, that is also known as four plus two cyclo addition reaction. Diels Alder reaction is four plus two cyclo addition reaction, ठीक है, which is very important.
Now electrophilic addition reaction electrophilic addition reaction में आप सबसे पहले पढ़ेंगे एडिशन ऑफ हेलोजन्स इसमें भी फर्दर टू रिएक्शन है एडिशन ऑफ हेलोजन देखेंगे हम और एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हेलाइड ठीक है? तो एडिशन ऑफ हेलोजन्स कैसे होता है? अब एडिशन ऑफ हेलोजन्स में क्या है, आपको पता है जैसे हमारे पास एल्कीन होता है तो एल्कीन में एडिशन कैसे होती है? हम क्या करते हैं, मान लो हम ना, हमारे पास एल्कीन है, कोई भी C H two double bond C H two ठीक है? आपने क्या किया, plus B R two add कर दिया, plus C L two add किया in the presence of C C L four तो हमें क्या मिलेगा? C H two C L ठीक है C H two C L यही करते हैं हम, ठीक है? तो आपके पास वहाँ डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो आप one mole of C L two he add कर रहे हो, ठीक है? डबल बॉन्ड एक प्रेजेंट है बट यहाँ पर हमारे पास Dienes में कितने डबल बॉन्ड्स प्रेजेंट है? टू डबल बॉन्ड्स इसलिए हमें टू मोल्स ऑफ हेलोजन चाहिए, ठीक है? बी are to molecule चाहिए, ठीक है? तो dienes react with two mole of halogens per mole of diene तो एक B R B R two molecule क्या करेगा? इधर बॉन्ड बनाएगा बी आर बी आर दूसरा बी are to molecule क्या करेगा? इधर इधर बॉन्ड बनाएगा। तो हमारे पास टेट्रा ब्रोमोब्यूटेन बन गया यहाँ पर तो। अगर हम क्या ले रहे हैं? 1,3-Butadiene तो टेट्रा ब्रोमो ब्यूटेन ठीक है? नाउ अगर हम one mole of B R two ले लें, क्या लें? One mole of B R two but isolated diene है, ध्यान से देखना, वहाँ कॉन्जुगेटेड था, टू मोल्स लिए, कॉन्जुगेटेड हो या ना हो, अगर आप टू मोल्स ऐड कर रहे हो तो वो तो चारों पर ही, चारों कार्बन्स पर अटैक करेगा बी आर मॉलिक्यूल, ठीक है? बट अगर आप वन मोल ऐड कर रहे हैं, वन मोल में आपके पास केस बनेंगे कॉन्जुगेटेड डाइन भी और नॉन कॉन्जुगेटेड डाइन भी, ठीक है? अगर आप नॉन कॉन्जुगेटेड डाइन ले रहे हो, वन मोल आपने ऐड किया, तो यहाँ पर तो देखो ये दोनों ही सेम है, तो आप किसी पे भी बी आर बी आर लगा दो, ठीक है? या तो इधर वन टू ले लो, चाहे इधर वन टू ले लो, किसी को भी, ठीक है? तो हम करा सकते हैं attack, but if we take conjugated diene, अगर हम क्या लेते हैं कॉन्जुगेटेड डाइन, देखो बेटा ये यहाँ पर दोनों कार्बन सेम है, यहाँ पर ये दोनों कार्बन सेम है, ठीक है, सेम है ना, डबली बॉन्डेड, तो बी आर कहीं भी अटैक कर सकता है, यहाँ भी कर सकता है और यहाँ भी कर सकता है, अगर हम one mole of B R two ले रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखना। अगर आप नॉन, अगर आप कॉन्जुगेटेड डाइन ले रहे हो तो कॉन्जुगेटेड डाइन में क्या होगा, आप तो यही सोचोगे ना कि कॉन्जुगेटेड डाइन में ये भी तो कार्बन सेम है, इधर से ये दोनों कार्बन हैं, तो मैं बी are to add कर दूँ ठीक है? तो यहाँ यहाँ बी आर लग जाएगा, ठीक है? एक प्रोडक्ट तो ये बनेगा ही बनेगा, कॉमन प्रोडक्ट जो हम सोच रहे हैं, ठीक है? तो वन टू थ्री फोर है तो वन टू पे बी आर ने अटैक किया तो इसलिए इसको वन टू एडिशन प्रोडक्ट बोल देते हैं, ठीक है? बट जो ये नेक्स्ट प्रोडक्ट है दैट इज़ वन फोर, यहाँ पर क्या होगा, डबल बॉन्ड यहाँ आ जाएगा और एक बार बी आर यहाँ अटैक करेगा, एक बार यहाँ पर, डबल बॉन्ड बीच में आ जाएंगे और बी आर एक बार फर्स्ट कार्बन पर अटैक करेगा, एक बार फोर्थ कार्बन पर। तो हम इसको बोलते हैं वन फोर एडिशन प्रोडक्ट, ठीक है। तो ये यहाँ पर समझने वाला है कि ये अनएक्सपेक्टेड प्रोडक्ट क्यों बन रहा है यहाँ पर। ये तो समझ में आता है कि ठीक है बी आर ने अटैक कर दिया, एक डबल बॉन्ड को सैचुरेटेड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, बट यहाँ पर क्या हो रहा है, ठीक है, ये आपने समझना है, ठीक है। तो हमने इसको समझने के लिए पढ़ना है mechanism of one two and one four addition to the conjugated dienes, ठीक है। वन टू वन फोर का एडिशन हमने कॉन्जुगेटेड डाइन्स पे पढ़ना है। तो ये जो है हमारे पास ये टू स्टेप मैकेनिज्म है। First is the formation of carbocation because dienes are electron rich species, ठीक है। Then there is addition of bromide ion, ठीक है। तो फर्स्ट फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायन में क्या होगा, जब एल्का जब B R two molecule alkyne sorry dienes को अप्रोच करेगा तो ये पोलराइज हो जाएगा, ठीक है। जब इसको अप्रोच करेगा एक पार्शियल पॉजिटिव एक पार्शियल नेगेटिव, अब नेगेटिव वाला तो बाहर चले जाएगा बी आर नेगेटिव की फॉर्म में, बट जो पॉजिटिव वाला है पार्शियल पॉजिटिव उस पर कौन अटैक करेगा, इलेक्ट्रॉन रिच डाइन, ठीक है। तो एक डबल बॉन्ड जो है वो यहाँ अटैक करेगा, तो यहाँ पर इन दोनों में से एक कार्बन के साथ बॉन्ड बना लेगा बी आर, और एक कार्बन कैसा बन जाएगा, पॉजिटिव, क्योंकि ये बॉन्ड जो है एक कार्बन के साथ ही बन सकता है बी आर का, दूसरे के पास इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी हो जाएगी। तो अब हम देखेंगे कि बी आर को यहाँ अटैक कराएं कि यहाँ कराएं, ठीक है। तो मैंने अटैक कराया यहाँ पर फर्स्ट कार्बन पर, तो देखो अगर आप फर्स्ट कार्बन पर इस इसका बॉन्ड बना देते हो बी आर के साथ, तो ये कार्बन के पास कितने बॉन्ड्स रह गए, वन टू एंड एक हाइड्रोजन वाला थ्री, तो ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, इस पर कैसा चार्ज आ गया, पॉजिटिव। अब ये जो कार्बोकेटायन है ये सेकेंडरी भी है एंड एलाइलिक भी है। मैंने आपको बताया था एलाइलिक क्या होता है। एलाइलिक होता है डबली बॉन्डेड कार्बन से नेक्स्ट वाला कार्बन, उसको हम क्या बोलते हैं, एलाइलिक कार्बन। तो ये डबल बॉन्ड कार्बन है, इससे नेक्स्ट कार्बन कैसा है, एलाइलिक, ठीक है। तो ये तो था मैंने अगर बी आर को यहाँ अटैक कराया, अगर आप बी आर को यहाँ अटैक कराते, मान लो सपोज करो सेकेंड पोजीशन पर, तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ आता, इस कार्बन पर, वन वाले पर। तो ये कैसा कार्बन है, ये प्राइमरी कार्बोकेटायन है, क्योंकि ये डायरेक्टली एक ही कार्बन से अटैच्ड है। तो out of primary and secondary allylic कौन ज़्यादा स्टेबल होगा, सेकेंडरी एलाइलिक, इसलिए हमने ये वाला यहाँ पर प्रेफर करना है कार्बोकेटायन, ठीक है। Now primary carbocation could also be form but ion A Is preferred over this because carbocation A is not only a secondary but also an allylic carbon which is stabilized by resonance. अब एलाइलिक की इंपॉर्टेंस क्या है? ये रेजोनेंस से स्टेबलाइज होगा। कैसे स्टेबलाइज होगा? इस पर अगर पॉजिटिव चार्ज है तो यहाँ पर एक और डबल बॉन्ड है जो अपने पाई इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट कर देगा। तो यहाँ पर इस कार्बन की तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी खत्म होगी, यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, बट इस कार्बन का बॉन्ड कहाँ हो गया? शिफ्ट हो गया, तो इस पे कैसे चार्ज आएगा? पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। तो ये क्या हो गया? Resonance hybrid of A sorry, तो ये क्या हो गया? रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हो गए, ठीक है। तो पॉजिटिव चार्ज आपने कहाँ कहाँ देखा? एक तो सेकेंड कार्बन पर और एक फोर्थ कार्बन पर, यही आ रहा है पॉजिटिव चार्ज। तो यहाँ पर हम बनाएँगे resonance hybrid of A and B. तो ये वन टू थ्री फोर आपने सेकंड पे देखा और फोर्थ पे पॉजिटिव चार्ज, तो रेजोनेंस हाइब्रिड किसकी बनेगी? जिसमें सेकंड और फोर्थ पे पॉजिटिव चार्ज हो। तो यही डीलोकलाइजेशन है, तो यहाँ पर आपने क्या कर दिया? रेजोनेंस हाइब्रिड बना दी, ठीक है। अब आपने एडिशन कराना है ब्रोमाइड आयन का, एक बी आर नेगेटिव तो बचा है हमारे पास। अब ब्रोमाइड का एडिशन कैसे कराओगे? अब देखो आपने देखना है कि जो कार्बोकेटायन बना है आपके पास वो दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर उसके पॉसिबल पॉसिबल हैं, दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ठीक है। तो अगर दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पॉसिबल है तो पॉजिटिव चार्ज टू पर भी है और पॉजिटिव चार्ज फोर पर भी है। तो जो बी आर नेगेटिव है वो टू पे भी अटैक कर सकता है और वो फोर पे भी अटैक कर सकता है, ध्यान देना है आपने। इसलिए मैं यहाँ पर क्या लिखूंगी, रेजोनेंस हाइब्रिड शो करूंगी आपको कि अटैक जो है वो टू पर भी पॉसिबल है, अटैक जो है वो फोर पर भी पॉसिबल है। तो अगर आप टू पर अटैक कराते हो तो डबल बॉन्ड यहाँ रहेगा, टू पे क्या आ जाएगा बी आर और वन पे ऑलरेडी बी आर है, तो ये कैसा प्रोडक्ट बन गया, वन टू एडिशन प्रोडक्ट। आपने ध्यान रखना है, आपका रिएक्टेंट ये था, अब बी आर बी आर कहाँ लग गया, वन और टू पर, इसलिए इसको कैसा बोला है, वन टू एडिशन प्रोडक्ट। दूसरा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये है जिसमें डबल बॉन्ड टू और थ्री के बीच में है, बट फोर्थ कार्बन पर कैसे चार्ज है, पॉजिटिव। तो अब बी आर नेगेटिव कहाँ अटैक कर सकता है, फोर्थ कार्बन पर। तो देखो फर्स्ट पर बी आर ऑलरेडी अटैच्ड है फर्स्ट स्टेप से, और फोर्थ पर हमने अभी अटैक करा दिया बी आर नेगेटिव का, तो डबल बॉन्ड कहाँ आया, टू और थ्री के बीच में। बट जो ग्रुप अटैक करना था, अटैच करना था, वो कहाँ हुआ, वन एंड फोर पर, इसलिए ये कैसा एडिशन प्रोडक्ट है, वन फोर एडिशन प्रोडक्ट। तो ये तो था हमारे पास one two and one four addition product, ठीक है। नेक्स्ट जो, बट किसके लिए था, for the addition of halogen. अब जो हमने नेक्स्ट पढ़ना है वो पढ़ना है addition of hydrogen halide, that is halogen acid.
ठीक है? Hydrogen halide H C L H X कुछ भी हो सकता है। तो आपने वही 1,3-Butadiene लिया, एच सी एल का अटैक कराया तो वही 1,2 एडिशन प्रोडक्ट मिलेगा और 1,4। पहले आप अटैक किसका कराओगे? इलेक्ट्रोफाइल का, that is H positive का। एच पॉजिटिव कहाँ अटैक करेगा? यहाँ पर। फिर सी एल कहाँ करेगा? या तो सेकंड पर या फोर्थ पर। अगर सेकंड पर कर रहा है तो ये 1,2 एडिशन प्रोडक्ट, अगर फोर्थ पर कर रहा है तो डबल बॉन्ड बीच में, तो 1,4 एडिशन प्रोडक्ट, ठीक है। अब आपने पढ़ना है mechanism for this. Same mechanism follow होगा, two step mechanism, formation of carbocation, H C L है तो हाईली सी एल क्या है? इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये क्या करेगा यहाँ पर? इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, पार्शियल नेगेटिव इधर पार्शियल पॉजिटिव, ये डबल बॉन्ड एच पॉजिटिव को लेगा अपनी तरफ, तो यहाँ पर मैंने एच लगा दिया, देखो ज़रा, और यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो ये सेकेंडरी एलाइलिक केटायन बन गया, सी एल नेगेटिव बाहर। Now this allylic cation is resonance stabilise, तो ये रेजोनेटिंग structure है, सेम जैसे पहले मैकेनिज्म में किया हमने। तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ आया? 2 पर एंड 4 पर, तो रेजोनेंस हाइब्रिड बन गई। अब जो सी एल नेगेटिव है वो कहाँ अटैक कर सकता है? 2 पर या 4 पर। अगर 2 पर अटैक करेगा तो आपको मिलेगा 1,2 एडिशन प्रोडक्ट। सी एल नेगेटिव का अटैक अगर 2 पर कराओगे तो मिलेगा 1,2 एडिशन प्रोडक्ट, अगर 4 पर कराओगे तो मिलेगा 1,4 एडिशन प्रोडक्ट, ठीक है। तो ये तो था हमारे पास electrophilic addition of hydrogen halide and halogens, ठीक है। तो इसमें मैंने आपको अभी ये नहीं बताया कि मेजर कौन सा है, 1,2 है कि 1,4 है, बट आपको ये पता होना चाहिए कि 1,2 प्रोडक्ट बनता है एंड 1,4 पड़ता है। तो नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे कि कौन सा मेजर कब होता है और कब माइनर होता है कौन सा, ठीक है। तो अभी जो आज हमने स्टडी किया है वो हमने स्टडी किया है क्लासिफिकेशन ऑफ Dienes, ठीक है, classification of dienes, then structure of, uh, nomenclature किया, then structure of 1,3-Butadiene किया हमने, और conjugated dienes are more stable than normal dienes due to resonance and due to delocalised electron, ठीक है। Then हमने केमिकल रिएक्शन स्टार्ट की। केमिकल रिएक्शन में हमने पढ़ा addition of halogen and addition of hydrogen halide, and it follows two step mechanism. First is formation of carbocation and second is the addition of halide ion, जो भी है, ठीक है। और 1,2 एंड 1,4 एडिशन प्रोडक्ट बने हैं, ये आपने अच्छे से पढ़ना है। 1,2 1,4 एडिशन का डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कि 1,2 किसे बोल रहे हैं हम और 1,4 किसे बोल रहे हैं, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपको फिर भी कोई डाउट लगता है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you.